आज के इस वीडियो के दौरान हम यूरिया से जुड़ी हुई कई इंपॉर्टेंट बातों के बारे में बात करने वाले हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो वीडियो है वो एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, चाहे वो सेमेस्टर एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हों, उनके लिए तो ये बहुत ज़रूरी है ही, साथ में ये वीडियो किसानों के लिए भी बहुत ज़रूरी होने वाला है। तो hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और सबसे पहली बात हम ये कर रहे हैं कि मृदा में यूरिया, कि मृदा के अंदर यूरिया किस तरह से अभिक्रिया करता है ये जानना जरूरी है, क्योंकि जब ये अभिक्रिया हमें पता होगी तब हमें पता चलेगा कि ये लॉस कहाँ हो रहा है यूरिया का, मतलब यूरिया कहाँ हमारा खराब हो जाता है। आपको पता होगा कि जो हम पारंपरिक रूप से जो यूरिया काम में लेते हैं खेतों में, उसमें छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन होती है, लेकिन पौधों को उसका सिर्फ तीस से चालीस प्रतिशत ही अवेलेबल हो पाता है या उपलब्ध हो पाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि काफ़ी सारा यूरिया जो है वो खराब हो जाता है। वो किन रूपों में खराब होता है और हम कैसे उसकी बचत कर सकते हैं और पौधों को ज़्यादा से ज़्यादा वो अवेलेबल हो या इस पारंपरिक यूरिया से बेहतर ऑप्शंस क्या-क्या हो सकते हैं, उनके बारे में भी जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं मृदा में यूरिया। तो यूरिया जो है, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि ज़मीन में कुछ मात्रा पानी की अवेलेबल होनी चाहिए कि भाई एच टू ओ यानी जब पानी होगा तब यूरिया पानी के साथ अभिक्रिया करेगा और यूरिएज की उपस्थिति में, यूरिएज क्या है, एक तरह का एंजाइम होता है जो कि हमारी कोई तरह से परेशानी की बात नहीं है। हमारे लिए परेशानी की बात इसलिए नहीं है क्योंकि ये ज़मीन में पहले से मौजूद है और ज़मीन तो क्या है, ये हम देखते हैं इंसानों में या हम कहें कि किसी भी सेल्स के अंदर, किसी भी तरह के जीव के अंदर ये यूरिएज उपलब्ध होता है, तो हमें इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो मृदा में पहले से यूरिएज तो उपलब्ध है। अब ये यूरिएज की प्रेजेंस में यूरिया जो है वो एच टू ओ के साथ रिएक्ट करके अमोनियम कार्बोनेट बनाता है। अमोनियम कार्बोनेट नाम का एक कंपाउंड है, ये बनता है और उसके बाद ये क्या करता है, अमोनिया गैस के अंदर बदल जाता है। अमोनिया गैस और साथ में सी ओ टू गैस के रूप में अलग होता है। आपको ये बात समझ आनी चाहिए कि यहाँ कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूरिया एच टू ओ के साथ रिएक्ट करके पहला कौन सा अनस्टेबल प्रोडक्ट बनाएगा। तो पहला अनस्टेबल प्रोडक्ट, अनस्टेबल क्यों? क्योंकि ये अस्थायी प्रोडक्ट है, क्योंकि ये टूट जाएगा, जल्दी से टूटेगा अमोनियम और कार्बोनेट। तो इसे याद रखें अमोनियम कार्बोनेट जो कि अमोनिया बनाएगा और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। ये अमोनिया एच प्लस के साथ रिएक्ट करके अमोनियम आयन बनाएगा। अब आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जो धान के पौधे होते हैं, धान का जो पौधा है वो अमोनियम आयन के रूप में नाइट्रोजन को लेना पसंद करता है, जबकि हम दूसरे पौधे देखें तो उन्हें हम देखते हैं वो नाइट्रेट के रूप में यानी एन ओ थ्री माइनस इस तरह के कंपाउंड के रूप में नाइट्रोजन को लेना पसंद करते हैं। तो हम ये बात कर रहे हैं जो अमोनिया है, अगर हमने यूरिया को धान के खेत में रखा है, डाला है, तो वो पौधा इस अमोनियम के रूप में ही नाइट्रोजन को ले लेगा। लेकिन हम बात करें जो दूसरे पौधे हैं वो इस अमोनियम को पहले दूसरे रूप में बदलना पसंद करेंगे या बदला हुआ पाना पसंद करेंगे, तभी उसे अंदर ले पाएंगे। तो उसको नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस नाम के जीवाणु, या हम कह सकते हैं ये जो बैक्टीरिया होते हैं नाइट्रोसोमोनास या नाइट्रोकोकस, इसे नाइट्राइट में बदलते हैं। ये नाइट्राइट भी पौधा लेता नहीं है, तो उसको हम देखते हैं ये पहले बदला जाता है नाइट्रेट में, तो इसे याद रखें ये नाइट्रेट में बदल जाता है। लेकिन नाइट्रेट में कौन बदलता है? नाइट्रोबैक्टर। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है कि मैं ऐसे याद रखता था कि पहले नाइट्रोसोमोनास और कोकस आते हैं, उसके बाद बैक्टर आता है, तो बाद में बैक्टर आता है, तो मैंने ऐसे ही याद रख रखा है बाद में बैक्टर, तो बैक्टर वाला जीवाणु इसको नाइट्रेट में बदलेगा। अब ये एक तरह की हम देख सकते हैं अभिक्रिया हमें पता होनी चाहिए। अब ये नाइट्रेट जो है पौधा ले सकता है, और ये भी बात जरूरी है कि अगर पौधे ने नाइट्रेट नहीं लिया तो अगर हमने बाहर से सिंचाई के रूप में जो पानी दिया है, या हम कह सकते हैं इरिगेशन के रूप में जो पानी आया, बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो गया, बहुत ज़्यादा बारिश के बाद अगर खेत में पानी आ गया, तब उसके कारण हम देख सकते हैं ये जो नाइट्रेट है वो ज़मीन में से निकल जाएगा और अंडरग्राउंड वाटर के अंदर मिक्स हो जाएगा। तो कहने का मतलब वहाँ हम देख सकते हैं ये नाइट्रेट का हमारा लॉस हो सकता है। अब ये नाइट्रेट तो आपने जाना कि बहुत सारे अलग अलग जो पौधे हैं, धान के अलावा जो पौधे हैं वो नाइट्रेट के रूप में ही लेना पसंद करते हैं नाइट्रोजन को। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ इसका लॉस हमें समझ आता है कि ये लीचिंग की वजह से हो सकता है। एक लॉस समझ आया आपको, लीचिंग या रिसाव हिंदी में कहूँ तो मैं, कि पानी बहुत ज़्यादा अगर ऊपर से आए और अगर पौधे ने नाइट्रेट नहीं लिया तो वो रिसाव हो जाएगा उसका, ज़मीन में जाके वो नाइट्रेट मिल जाएगा ज़मीन के पानी में। तो कुल मिला के हम देखेंगे पौधे को नाइट्रेट नहीं मिलेगा। तो ये हम देख सकते हैं कि इस तरह से इसका नुकसान हो सकता है नाइट्रोजन का। तो हम ये देखते हैं नाइट्रोजन जो यूरिया में नाइन्टी सिक्स, सॉरी, 46% या 46% होती है, इसमें 30 से 40% पौधे को अवेलेबल होता है, ये मैंने आपको अभी बताया। तो इसमें लॉसेस जो है वो तीन तरह के होते हैं। पहला लॉस होता है वोलेटिलाइजेशन। अब ये बहुत अजीब सी टर्म है, अगर आप किसान हैं तो आपको ये टर्म हो सकता है थोड़ा अजीब लगे कि वोलेटिलाइजेशन क्या है। तो कुछ नहीं है, आप इस तरह से याद रखिए कि ये जो हमने जाना अमोनिया गैस निकल रही है, ये गैस सीधा ही हम देख सकते हैं पर्यावरण के अंदर घुल जाएगी। हमने जैसे ही सरफेस पर या ज़मीन पर जो यूरिया रखा है वो यूरिया इस तरह की अभिक्रिया करने से पहले ही कहीं ना कहीं एक गैस के रूप में हवा में मिल जाएगा। तो इससे हमारे यूरिया का बर्बादी हुई। तो इस तरह की गैस के अंदर बदलना है क्या कहा जाता है, वोलेटिलाइजेशन। अब आप ये भी समझिए कि होता कब है। ऐसा तब होता है जब मृदा की पीएच 7.5 से ज़्यादा होती है। पीएच से आप मुझे लगता है अवगत होंगे पहले से ही। तो पीएच जब 7.5 से ज़्यादा होती है हमारे खेत की, तो उस अवस्था के अंदर जो गैस कौन से के रूप में खराब होने लगता है हमारे यूरिया, तो अमोनियम गैस के रूप। तो हम ये कर सकते हैं कि हमारे यूरिया को एकदम सरफेस पे ना रख के हम थोड़ा ज़मीन के अंदर उसे धंसा दें। धसाने से क्या होगा, थोड़ा सा, हाँ धसा कह सकते हैं ड्रिल का इस्तेमाल करके, सीड्रल्स वगैरह जो होते हैं या उस फर्टिलाइजर को या हमारे यूरिया को थोड़ा नीचे की तरफ हम दबा दें, 2 से 3 सेंटीमीटर के अंदर थोड़ा नीचे रखते हैं। दूसरा लॉस जो मैंने आपको बताया लीचिंग के रूप में, ये जो नाइट्रेट है वो पानी के साथ नीचे निकल जाता है अगर पौधे ने नहीं लिया हो तो। तो उसको हम क्या करें, कंट्रोल्ड इरिगेशन। हमारी सिंचाई का तरीका इस तरह से हो कि हम देख सकते हैं कि जो भी पानी नीचे की रिसाव के रूप में जा रहा है उसका हम ड्रेनेज के रूप में उसे वापस ले सकें, तो हमारा कंट्रोल्ड इरिगेशन हो। और साथ में डीनाइट्रिफिकेशन, तीसरा लॉस होता है डीनाइट्रिफिकेशन जो कि ज़रूरी है। अभी मैंने जैसा कि बताया कि ये जो अमोनियम वाली फॉर्म है इसे धान का पौधा लेता है। अगर इस नाइट्रेट वाली फॉर्म को अगर हम कोई हमारा यूरिया के अलावा ऐसा फर्टिलाइजर हो जो हम नाइट्रेट फॉर्म को किसमें रख दें, धान के पौधे में डाल दें, तो क्या होगा? तो धान के पौधे में जो जीवाणु होते हैं वो इस अमोनियम की जगह इस नाइट्रेट में से क्या करेंगे, ऑक्सीजन लेंगे और इस नाइट्रोजन का अपटेक करने लगेंगे। तो कहने का मतलब ये हुआ <clears throat> ये नाइट्रेट जो है वो एक नाइट्रोजन गैस के रूप में वापस हवा में चला जाएगा। तो ये तीन तरह के हमें लॉस समझ में आने चाहिए। तो अब इन तीनों लॉसेस के अंदर सबसे पहली बात समझ में आती है कि वॉलेटिलाइजेशन को, या हम कह सकते हैं हमारी गैस के रूप में ख़राब ना हो यूरिया, उसके लिए हम थोड़ा सरफेस के अंदर डालें यूरिया, सरफेस के अंदर थोड़ा नीचे की तरफ रखें। लीचिंग के लिए थोड़ा कंट्रोल्ड हम सिंचाई इस तरह से करें कि पानी का हमारे पास प्रबंधन अच्छा हो और साथ में <clears throat> डीनाइट्रिफिकेशन जैसी कंडीशन ना हो। तो ये तीनों लॉस समझ आने चाहिए। तो ये तो पारंपरिक रूप से जो हम यूरिया काम में लेते आए हैं उसको उसका बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना है, लेकिन इससे भी बेहतर ऑप्शन है हमारे पास जो कि है नीम लेपित यूरिया। नीम लेपित यूरिया आप जानते हैं भारत सरकार ने इसके ऊपर बहुत जोर दिया है। आजकल आप बैग्स के ऊपर भी जो है उनके ऊपर लिखा हुआ देख सकते हैं, नीम लेपित यूरिया लिखा होता है। तो वहाँ इसका मतलब यह है कि नाइट्रोजन तो उसमें अभी भी छियालीस प्रतिशत ही है, लेकिन उसके अंदर हम देखते हैं आधा किलो, एक टन अगर यूरिया है तो उसके ऊपर आधा किलो हम देख सकते हैं नीम ऑयल की परत है। तो नीम की ऑयल की परत होने से क्या होता है, जब इस यूरिया को हम ज़मीन में डालते हैं तब ये धीरे धीरे क्या होता है, पौधों को उपलब्ध होता है। जब ये जो हमारा पारंपरिक यूरिया है बहुत जल्दी से पौधों के लिए अवेलेबल खड़ा हो जाता है, जैसे कि नाइट्रेट बहुत जल्दी अवेलेबल हो गए और जब हमने सिंचाई दी तो उस तो वो बह गया, निकल गया। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये अगर धीरे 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 टूटेगा, इस फॉर्म में धीरे धीरे बदलेगा, तो वो पौधे को अपनी ज़रूरत के हिसाब से आसानी से उपलब्ध हो पाएगा। तो कहने का मतलब ये समझ आना चाहिए कि ये धीरे धीरे पौधों को उपलब्ध होगा, तो ये इसका एक बहुत अच्छा फायदा है। तो इससे बेहतर ऑप्शन हम देख सकते हैं क्या होना चाहिए, नीम लेपित यूरिया होता है, जिसे हम neem coated urea कह सकते हैं। <clears throat> एक और बहुत पॉपुलर होती हुई टर्म जो हम देख रहे हैं वो है यूरिया गोल्ड। यूरिया गोल्ड क्या है, तो यहाँ हम देख रहे हैं सरकार ने अभी भारत सरकार ने इसे लॉन्च किया है यूरिया गोल्ड राजस्थान में ही। तो वहाँ ये इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें नाइट्रोजन का प्रतिशत थोड़ा कम है जो कि सैंतीस प्रतिशत है, लेकिन इसमें सल्फर का भी अमाउंट है। सल्फर भी एक ज़रूरी हम देख सकते हैं एलिमेंट है पौधों के लिए, तो वो भी हम देख सकते हैं अवेलेबल कराया है इस यूरिया गोल्ड के अंदर। इसे हम सल्फर लिपित यूरिया भी कहते हैं या Sulfur coated urea भी कहते हैं। तो यहाँ सल्फर जो है सत्रह प्रतिशत है। आपको पता होना चाहिए कि ज़मीन में कई बार सल्फर की कमी होती है, तो कमी को ये यूरिया भी पूरा कर सकता है। तो कहने का मतलब नाइट्रोजन और सल्फर दोनों का एक रूप है किसके अंदर, यूरिया गोल्ड के अंदर, इसे ज़रूर याद रखिएगा।
और साथ में एक और नाम जो आपने बहुत सुना है, बहुत पॉपुलर है, जो कि है नैनो यूरिया। नैनो यूरिया किसने लॉन्च किया? तो इफ्को ने 31 मई 2021 में इसे लॉन्च किया था। और ये पहला, दुनिया का पहला ऐसा हम देख सकते हैं लिक्विड यूरिया है। लिक्विड यूरिया क्यों? क्योंकि इसको रिप्लेस कर रहा है सब कुछ। ये सब कुछ जो हम देख रहे हैं जो सॉलिड फॉर्म में दिया जा रहा है, उसकी जगह एक खाली स्प्रे के रूप में, स्प्रे के रूप में भी पौधों को क्या दिया जा सकता है, यूरिया दिया जा सकता है। जहां हमने देखा इतनी बड़ी अभिक्रिया होगी सॉइल में, इसकी जगह सिर्फ हमने ये क्या करना है, एक घोल बनाना है, इसका स्प्रे करा जाता है। ये सभी तरह की फसलों के लिए उपयुक्त है। मतलब ये बात ज़रूरी है कि ये बहुत ज़्यादा टेस्ट किया गया है भारत के अंदर। ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर क्रॉप पे ही हो, ये लगभग जो भी क्रॉप्स भारत में उगाई जा रही हैं उन सभी पर ये काम कर सकता है। तो उसमें नाइट्रोजन का प्रतिशत देखिए कितना कम, यानी चार प्रतिशत ही है। लेकिन बात ये ज़रूरी है कि ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। जहां हमने जाना कि ये तीस से चालीस प्रतिशत ही काम का है, छियालीस प्रतिशत में से, तो यहाँ हम देख रहे हैं चार प्रतिशत का लगभग पिचासी प्रतिशत लगभग हो जाएगा ये तीन पॉइंट पाँच से समथिंग, तो साढ़े तीन प्रतिशत पूरा का पूरा पौधों को अवेलेबल होगा, ये गारंटी है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ज़्यादा बेहतर तरीका कौन सा है, नैनो यूरिया, क्योंकि इसमें यूरिया को इतना छोटा कर दिया गया है कि वो पत्ती के अंदर जो छेद होते हैं, जिसे हम रंध्र कहते हैं या स्टोमेटा कहते हैं, उससे ही ये यूरिया पौधे में घुस जाता है और पौधा उसका इस्तेमाल कर सकता है। तो ये कहाँ प्रोसेस बहुत धीरे होने वाला है, जबकि ये प्रोसेस बहुत आसानी से पौधा अपटेक कर सकता है। <clears throat> हालांकि इसमें कुछ सावधानियां रखनी होती हैं कि भाई ऐसा नहीं है कि हमने ये अप्लाई किया और उसके बाद बारिश बहुत ज़्यादा हो गई तो पत्तियों से वो हट जाए, नहीं तो इसके अंदर कुछ प्रबंधन भी हमें देखना पड़ता है। तो लेकिन आपको ये बात ज़रूर पता होनी चाहिए कि इन तरीकों से भी बेहतर तरीका क्या है, नैनो यूरिया का भी, तो इसे भी ज़रूर दिमाग में रखिएगा। और नैनो का मतलब कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अगर बताऊं तो नैनो के अंदर ten to the power minus nine metre होता है, यानी हम कह सकते हैं सौ करोड़ गुना छोटा। अगर ये एक मीटर का मेरा हाथ है तो उसको सौ करोड़ गुना छोटा हिस्से अगर देखें तो इतने छोटे पार्टिकल्स हैं इसके अंदर नैनो यूरिया में, जो कि पौधों में आसानी से घुस जाते हैं सिर्फ पत्तियों के सहारे। और इसके अंदर 500 ml की एक जो बोतल है वो उसके अंदर चालीस हज़ार ppm यूरिया होता है। चार प्रतिशत को अगर मैं बदलूं तो वो चालीस हज़ार ppm हो जाएगा। और इसकी मार्केट में वैल्यू या रेट कितनी है, तो हम ऑफिशियल इसकी रेट देखते हैं दो सौ चालीस रुपये। ये आधा लीटर की जो हम देख रहे हैं बोतल है, इसका रेट कितना है, दो सौ चालीस रुपये है। तो ये सब बातें भी आपको पता होनी चाहिए कि यूरिया किस तरह से काम में लिया जाता है, उससे क्या कमियां हैं और इससे बेहतर ऑप्शन क्या उपलब्ध हो चुके हैं जिन्हें किसानों को अपनाना चाहिए, जिससे कि उनके खेत पर उनकी लागत भी कम हो, किसान की लागत भी कम हो। क्योंकि आपको जब इसकी लागत को कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो हम पारंपरिक रूप से यूरिया काम में ले रहे हैं उसका दस प्रतिशत लागत कम ही आती है इसमें।
और भी जानकारी आप प्राप्त करिएगा नैनो यूरिया, यूरिया गोल्ड के बारे में। मेरा उद्देश्य सिर्फ आपके दिमाग में ये चीज़ डालना है कि ये देखिए और भी कुछ हम देख सकते हैं ऑप्शंस उपलब्ध हैं, आप उनके ऊपर ध्यान दीजिए, उन्हें अपने खेतों में अप्लाई कीजिए, तो ये बहुत ज़रूरी है। अब हम और थोड़ा सा कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के स्टूडेंट्स के लिए बात कर लेते हैं कि जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो यूरिया की हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यूरिया किस तरह से बनाया जाता है, इस तरह की चीज़ें पूछी जाती हैं। तो हम नेक्स्ट स्लाइड के अंदर उनके बारे में बात करने वाले हैं। ओके, साथ में आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो से पहले की वीडियोज़ में हम फर्टिलाइजर्स के बारे में और भी कई बातें करते आए हैं। अगर इस वीडियो से पहले की वीडियोज़ आप देखना चाहें तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए अब कुछ ऐसी बातें कर लेते हैं जो कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछी जाती हैं। आप कोई भी एग्रीकल्चर का एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, मेरे विश्वास मानिए आपने आपको यूरिया के ऊपर क्वेश्चन जरूर मिलेगा, क्योंकि आप जानते हैं यूरिया कितना ज़्यादा भारत में इस्तेमाल किया जा रहा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। तो History of urea, पहला क्वेश्चन ये आता है कि इसकी डिस्कवरी किसने करी। तो यहाँ दो साइंटिस्ट इंपॉर्टेंट है और आप उनका फर्क समझिएगा। एक डिस्कवरी या हम कह रहे हैं पहली बार आइसोलेट करके किसने बताया, या यूरिया नाम की कोई चीज़ भी है, इस तरह की बातें किसने बताई, तो हम कह रहे हैं रॉले ने। रॉले नाम के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने सेवनटीन सेवेंटी थ्री, सत्रह सौ तिहत्तर में ही बता दिया था। इंसान के यूरिन में से उन्होंने यूरिया आइसोलेट करके बता दिया। लेकिन सबसे पहली बार लैब के अंदर क्रिस्टलाइन फॉर्म में, या हम कह सकते हैं कि उसका सिंथेसिस किसके किसने करके दिखाया, वो भी किससे, हम देख सकते हैं इनऑर्गेनिक फॉर्म से। वो तो हम कह रहे हैं कि इंसान के यूरिन में है उससे उन्होंने आइसोलेट किया है, लेकिन यहाँ हम कह रहे हैं कि इनऑर्गेनिक फॉर्म जो है, किसकी इनऑर्गेनिक फॉर्म, तो हम कह रहे हैं अमोनियम साइनेट की। इनऑर्गेनिक कंपाउंड जिसको हम कह सकते हैं, उसमें से इन्होंने यूरिया ऑर्गेनिक कंपाउंड को बना के दिखाया। तो एक विटलिज्म थ्योरी होती है जिसके अंदर ये कहा जाता है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिज्म के अंदर ही बनते हैं, ऐसी एक थ्योरी होती है। तो विटलिज्म की थ्योरी भी डिसप्रूव हो रही है यहाँ पे। तो कहने का मतलब ये हुआ कि हमें ये समझ आना चाहिए कि इनऑर्गेनिक कंपाउंड से इन्होंने ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाए। कैसे? वास्तव में ये जो फ्रेडरिच वॉलर है, इनका नाम ही नहीं लिया शायद मैंने ना, तो ये जो 1883 में पहली बार सिंथेसाइज किसने किया, फ्रेडरिच वॉलर ने। इन फ्रेडरिच वॉलर वास्तव में काम कर रहे थे अमोनियम साइनेट पे। अमोनियम साइनेट एक तरह का इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसको उन्होंने गर्म किया तो गर्म करा तो ये किसमें बदल गया, रीअरेंज होकर। कैसे कि नाइट्रोजन यहाँ दो है, यहाँ पर भी दो है, कार्बन एक है, कार्बन एक है, ऑक्सीजन एक है, ऑक्सीजन एक है, नाइट्रोजन चार है, नाइट्रोजन चार है। तो इस तरह से रीअरेंज होकर ये यूरिया में बदल गया। और अमोनियम साइनेट का यूरिया में बदलना एक बहुत बड़ी खोज है, तो इसका इनका नाम भी बहुत जरूरी है, फ्रेडरिच वॉलर। तो दो साइंटिस्ट आएंगे, दोनों की क्लियरिटी रखिएगा क्या क्वेश्चन था। नेक्स्ट हम देखते हैं urea is the first organic compound to be synthesized. पहली बार दुनिया में ऑर्गेनिक कंपाउंड कौन सा बना, तो हम देख रहे हैं ये यूरिया ही बना। आपको मैंने बताया था इंडिया में सबसे पहली बार फर्टिलाइजर कौन सा बना था? सिंगल सुपर फॉस्फेट। याद है आपको? रानीपत तमिलनाडु बताया था मैंने आपको, एसएसपी सिंगल सुपर फॉस्फेट। आपको ये भी याद रखना है कि एसएसपी के बाद सेकंड फर्टिलाइजर कौन सा डेवलप हुआ, तो हम कह रहे हैं अमोनियम सल्फेट। अमोनियम सल्फेट, उसके बारे में पिछले वीडियो में हमने अच्छे से बात करी है, तो अमोनियम सल्फेट डेवलप हुआ। और तीसरा फर्टिलाइजर आप ये याद रख सकते हैं यूरिया। तीनों फर्टिलाइजर्स को अच्छे से याद रखें। पहली बार भारत में क्या बना? एसएसपी। दूसरी बार क्या बनना शुरू हुआ? अमोनियम सल्फेट। और तीसरा यूरिया। लिख लीजिए अपनी कॉपी में, जरूरी बात है। तो मैन्युफैक्चरिंग, अच्छा अब नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ यूरिया। यूरिया बनाया कैसे जाता है? तो यहाँ से ये क्वेश्चन उठता है कि Haber and Bosch method, Haber and Bosch method, इस या हम कह सकते हैं हैबर एंड बॉश प्रोसेस। इसमें क्या होता है, हम नाइट्रोजन, हवा, जो हवा के अंदर नाइट्रोजन अवेलेबल है, है ना, आप जानते हैं बहुत सारी नाइट्रोजन अवेलेबल है हवा में, तो वो उस नाइट्रोजन को एच टू ओ के साथ react, sorry H two gas, hydrogen gas के साथ रिएक्ट कराते हैं। अब ये नाइट्रोजन को आसानी से नहीं लिया जाता, इसका भी एक सेपरेट प्रोसेस है, लेकिन अभी उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं हम। तो ये उस नाइट्रोजन को हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करके अमोनिया में बदला जाता है, अमोनिया गैस में बदला जाता है। ये अमोनिया गैस की हम सी ओ टू के साथ रिएक्शन कराते हैं। किसके साथ? सी ओ टू के साथ रिएक्शन करा के हमारा क्या बन जाता है, फिर यूरिया बन जाता है। ठीक है, तो इसे याद रखें। लेकिन ये यूरिया जो होता है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, जिसे बाद में गोलियों में बदल दिया जाता है, यानी ग्रेन्युलर फॉर्म्स में। ग्रेन्युलर से भी ज़्यादा हम कह सकते हैं प्रिल्स फॉर्म में बदला जाता है। प्रिल्स छोटी छोटी गोलियां होती हैं, ग्रेन्यूल्स थोड़ी बड़ी गोलियां होती हैं, तो उन गोलियों में बदला जाता है। लेकिन खास बात यह है, हैबर बॉश मेथड का क्वेश्चन ये आता है कि हैबर बॉश मेथड के अंदर कैटलिस्ट कौन सा होता है, उत्प्रेरक कौन सा होता है। तो ये है, हम देख सकते हैं मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट और या हम कह सकते हैं आयरन के ऑक्साइड। तो आयरन के ऑक्साइड काम में लिए जाते हैं। अब इनके अलावा ये भी पूछा जाता है कि इसमें टेम्परेचर कितना रखना जाता है, तो टेम्परेचर रखते हैं हम 400 से 500 डिग्री सेल्सियस, और प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होता है जो कि है 200 से 400 एटीएम। तो इन सारे डाटा को बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ये पहली क्लास में भी हम पढ़ते थे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ में यहाँ ये याद रखना है कि ये जो हम कैटालिस्ट काम में ले रहे हैं, इनको प्रमोटर, इनकी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए हम क्या डालते हैं, मॉलिब्डेनम डालते हैं। याद रखिएगा मॉलिब्डेनम जरूरी है। इसके साथ में कभी कभी एल्यूमिनियम, पोटेशियम और कैल्शियम ऑक्साइड भी बुक्स में मिलता है लिखा हुआ, तो मैंने यहाँ मेंशन कर दिया, लेकिन इंपॉर्टेंट ये याद रखिएगा मॉलिब्डेनम, ठीक है। और बाकी भी दिमाग में रखें, एल्यूमिनियम, पोटेशियम और कैल्शियम ऑक्साइड भी है। तो ये हैबर बॉश मेथड बहुत प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। इसमें से बना यूरिया जो मैंने बताया लिक्विड फॉर्म में है, और उसके बाद में ग्रेन्यूल्स बनाए जा सकते हैं। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है जिसे हम कहते हैं सुपर ग्रेन्यूल्स। सुपर ग्रेन्यूल्स का साइज लगभग आप मान सकते हैं 4 से 5 मिलीमीटर जितना होता है। कितना? 4 से 5 मिलीमीटर। और नॉर्मल जो प्रिल्स बताई मैंने, छोटी छोटी गोलियां होती हैं, वो लगभग 2 मिलीमीटर से छोटी या 2 मिलीमीटर तक होती हैं, ठीक है। तो, तो इन बड़ी गोलियां जो सुपर ग्रेन्यूल्स कह रहे हूं मैं, उनको कहाँ काम में लेते हैं?
धान के खेत में, या हम कह सकते हैं राइस के या पैडी फील्ड में। क्यों? क्योंकि जब वो गोलियां बड़ी होंगी तो वो चुपचाप नीचे जाके बैठ जाएंगी। अब वो जब नीचे चली जाएंगी तो वो रिड्यूस जोन में चली जाएंगी और रिड्यूस जोन में ये अमोनियम फॉर्म रिलीज हो सकती है जिसको प्लांट अपटेक कर सकता है। याद रखिएगा, पिछले वीडियो में भी मैंने आपको याद कराया था इस बात को कि ammonium fertilizers are placed in reduced zone, जबकि हमने कहा था nitrate fertilizers are placed in oxidised zone. तो अच्छे से याद रखिएगा उन्हें। तो ये हमने जान लिया यूरिया को बदला जाता है। अब यूरिया से रिलेटेड कुछ बातें और कुछ नाम जरूरी है कि यूरिया को कार्बामाइड भी कहा जाता है, याद रख लीजिएगा। यूरिया को कार्ब, कार्बोनिल डाइअमीन या कार्बोनिल डाइएमाइड इस तरह से भी कहा जाता है, ये दोनों नाम याद रखें। साथ में ये भी याद रखना है कि इसका मॉलिक्यूलर वेट 60 होता है, 60 होता है। ये जनरल बातें हैं, ये आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं। इन सारों का नाइट्रोजन का 14 होता है, हाइड्रोजन का 1 होता है मॉलिक्यूलर वेट, कार्बन का 12 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है। तो इन सारों की कितने कितने हैं मल्टीप्लाई करके जोड़ लगाओगे तो कितना आएगा, 60 आएगा। एई क्या होता है? ई एसिड इक्विवेलेंट। अगर हम सॉइल के अंदर इसको डालें यूरिया को तो ये कुछ ना कुछ एसिडिटी क्रिएट करेगा, तो उसको न्यूट्रल करने के लिए हमें कैल्शियम ऑक्साइड या कैल्शियम कार्बोनेट इस तरह से लाइम प्रोडक्ट कितना डालना पड़ेगा, तो वो लगभग 80 केजी डालना पड़ेगा। यूरिया 100 किलो डालोगे तो ये 80 केजी आपको ये डालना पड़ेगा उसको न्यूट्रल करने के लिए। तो इसे हम कहते हैं एसिड इक्विवेलेंट, ये भी याद रखना है। एफसीओ के अकॉर्डिंग बाईयूरेट कंटेंट होना चाहिए यूरिया में 1.5%। बाईयूरेट क्या होता है? बाईयूरेट आप मुझे लगता है जानते होंगे कि इतना फेमस क्वेश्चन है कि ये हर बच्चे बच्चे को याद है 1.5%। लेकिन कई बार क्वेश्चन घूम जाता है, आपको भी टेस्ट सीरीज वगैरह ज्वाइन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पूछ लिया जाता है कि biuret content for foliar spray, ये तो सॉइल के लिए है कि सॉइल में जो हम यूरिया दे रहे हैं उसके अंदर 1.5% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन फोलियर स्प्रे अगर किया जा रहा है तो उसमें कितना होना चाहिए, ये याद रखें point two five, point two five इतना कम, 0.25 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए बाईयूरेट कंटेंट, उसे भी अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। 0.25 से 0.5 इतना बचाई रेंज बताई जाती है, तो उसे भी याद कर लेना। तो ये बाईयूरेट क्या है? बाईयूरेट हम देखते हैं जब दो यूरिया के कंपाउंड आपस में जुड़ जाते हैं, देखिए दो जुड़ गए, एक यूरिया के कंपाउंड को उल्टा करके लिखा है मैंने और यहाँ से अमोनिया निकाल दी, NH3 निकालने के बाद ये NH3 release हो गया, तब ये कंपाउंड बनता है जिसे हम कहते हैं बाईयूरेट। इसे अपनी कॉपी में अच्छे से लिख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे कोई भी एग्जाम दे रहे हो एग्रीकल्चर का, इसके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है ये बाईयूरेट। अच्छे से फॉर श्योर ये क्वेश्चन आता ही आता है, तो इससे अच्छे से याद रखेंगे। तो ये बाईयूरेट टॉक्सिक होता है प्लांट के लिए, अच्छा नहीं होता है, इसीलिए हम कह रहे हैं इसका प्रतिशत सिर्फ 1.5% तक ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, प्लांट इससे ज़्यादा टॉलरेट नहीं कर पाएगा। तो ये याद रखने वाली बातें हैं। तो इस तरह से इस वीडियो के दौरान मैंने यूरिया से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट बातें थी उसे इस वीडियो के अंदर पुट करने की कोशिश करी है। कोई ऐसा पॉइंट हो जो आपको लगता है कि अरे यूरिया से ही जुड़ा है और लेकिन कवर नहीं हुआ, बहुत ज़रूरी है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अच्छा, इतना बोल के मेरे पास दिमाग में पॉइंट आ भी गया, यूरिएज इनहिबिटर। आपको अभी बताया था कि जो यूरिया है H2O के साथ रिएक्ट करके यूरिएज से वो बदल रहा था, तो वहाँ ये यूरिएज जो होता है उसकी अगर एक्टिविटी हम इनहिबिट कर दें, उसे हम थोड़ा सा कमज़ोर कर दें, तो उससे क्या होगा, वो जल्दी से रिलीज नहीं होगा।
है ना, नाइट्रोजन जल्दी से रिलीज नहीं होगी। तो हम यूरिएज इनहिबिटर भी काम में लेते हैं। तो यूरिएज इनहिबिटर की भी डेफिनेशन आपके सामने स्क्रीन पर आ रही है, उसे नोट कर लें, उसके एग्जाम्पल्स अच्छे से याद कर लें, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि पीपीडीए है ना, एन बीपीटी, एन पीपीटी, ऐसे कुछ नाम है, एक पीएमए है ना। तो ये चार एग्जाम्पल्स मैंने आपको नाम सामने बोल दी। इन चारों की फुल फॉर्म तो देखिए मुझे भी याद नहीं है, लेकिन इनकी शॉर्ट फॉर्म ज़रूर याद रख लीजिएगा, एग्जाम में पूछी जाती है तो अच्छे से याद रख सकते हैं। ठीक है जी, तो इस तरह से यूरिया से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैंने आपको सामने इस वीडियो में एक साथ समअप करने की कोशिश करी है। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। हेल्पफुल रहे तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और साथ में इसी तरह की वीडियोज़ के लिए जुड़े रहें AGRICULTURAL STUDIES से।